मुख्यमंत्री मनोहर लाल लगातार जनता के बीच जा रहे हैं, जनता के बीच जाकर जनसंवाद कर रहे हैं। अगला जनसंवाद सिरसा में होना है और ऐसे में सिरसा से सांसद सुनीता दुग्गल हमारे साथ मौजूद हैं। मैम, अगला जो जनसंवाद है मुख्यमंत्री का आपके जिले में है, किस तरीके की तैयारी देखते हुए नजर आ रही है?
देखिए, ऐसा है कि माननीय मुख्यमंत्री जी पूरे Haryana भर के अंदर जो है वो जनसंवाद अपना प्रवास कर रहे हैं और इसके तहत जनता के साथ रूबरू हो रहे हैं और उसमें उन्होंने कई ज़िले जो हैं वो कवर कर लिए हैं। तो अब तेरह, चौदह, पंद्रह को वो आ, मेरे क्षेत्र में आ, सिरसा के अंदर आ, तीन विधानसभाओं को टच करने के लिए आ रहे हैं, जैसे कालांवाली विधानसभा है, डबवाली विधानसभा और रानिया विधानसभा, और तीन दिन का उनका वहाँ पर प्रवास रहेगा और उसके तहत वो वहाँ पर जनसंवाद करेंगे। और मुझे पूरी उम्मीद है कि जनता जो है वो रूबरू होकर उनसे अपनी समस्याओं का जो है अपना निवारण करवा पाएगी। और माननीय मुख्यमंत्री जी का ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है कि वो जनसंवाद के तौर पर इस तरह से जनता से रूबरू होते हैं।
और मुख्यमंत्री लगातार जनता से फेस टू फेस रूबरू हो रहे हैं मैम, किस तरीके का इम्पैक्ट देखती हैं? और जिस तरीके से सिरसा की बात करें, चौटाला परिवार परिवार का गढ़ भी रहा है मैम, तो उसको किस तरीके से देखते
नहीं, कोई गढ़ की बात नहीं है वहाँ पर, क्योंकि अगर जैसे गढ़ की अगर ऐसी कोई बात होती तो आप ये देखिए कि सांसद के तौर पर 2019 के अंदर तीन लाख दस हज़ार वोटों से मुझे वहाँ की जनता ने भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को जिताकर जो है वो बड़ी पंचायत के अंदर भेजा। तो कोई गढ़ की बात नहीं है। अगर जो पांच विधानसभाएं हैं उसके अंदर दो कांग्रेस के पास हैं, दो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स के पास हैं और एक आईएनएलडी के पास है। तो अगर गढ़ की बात होती तो जो है ऐसा नज़र नहीं आता। तो बाकी माननीय मुख्यमंत्री जी की जो ये इस तरह की जनता से रूबरू होने की उनकी जो कोशिश है, उसमें मुझे लगता है कि जनता के अंदर बहुत अच्छा उत्साह है और बहुत पॉजिटिविटी है कि मुख्यमंत्री जी ऐसे रूबरू हो रहे हैं तो अपनी समस्याओं को वो उनके समक्ष रख सकते हैं।
हैं? मैम, जिस तरीके से बात करें, शिकागो में आपका कार्यक्रम था, अब जिस तरीके से संवाद जनसंवाद हो रहा है मुख्यमंत्री का, तो आप किस तरीके से अब क्योंकि जा नहीं पाएंगे वहाँ पर, कैंसिल हो गया आपका प्रोग्राम?
हाँ बिल्कुल, जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में मेरा एक कार्यक्रम था जिसके तहत मुझे 11 तारीख की मेरी फ़्लाइट थी और मुझे 20-21 तारीख को वापस आना था और उसमें क्लाइमेट के ऊपर जो है वो लेक्चर था और 17 तारीख को एज अ पैनलिस्ट मुझे उसमें पार्टिसिपेट करना था। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रम की वजह से मुझे, क्योंकि जनसंवाद है और मेरे मेरे क्षेत्र में है, तो मेरी जिम्मेवारी बनती है कि मैं जो है वो जनता के साथ माननीय मुख्यमंत्री जी के समक्ष जो भी वहाँ की समस्याएँ हैं उनको हम रख सकें, तो इसलिए मैंने अपना वो प्रोग्राम कैंसिल कर दिया।
जालंधर उपचुनाव में काफ़ी ज़्यादा आप एक्टिव नज़र आई मैम, चुनाव प्रभारी भी थे आप वहाँ पर, काफ़ी दिन आप वहाँ पर लगा कर आए। जालंधर उपचुनाव की बात करें, कर्नाटक में भी आज वोटिंग हो रही है, किस तरीके से देखते हैं मैम?
देखिए, जालंधर उपचुनाव में जालंधर वेस्ट जो है वो विधानसभा, उसकी जिम्मेवारी हमें दी गई थी और मेरे साथ साथ हमारे राज्यसभा के सांसद हमारे आदरणीय डॉक्टर अनिल जैन जी भी थे। तो हम सब मिलकर जो है वहाँ पर सभी कार्यकर्ताओं के अंदर जो है वो एक जो एक नई जागृति जो है वो उत्पन्न करने की कोशिश कर रहे थे और हमने महसूस किया कि वहाँ पर बड़ा ज़बरदस्त तरीके से संगठन जो है वो उभर कर आया और जनता के अंदर भी एक कमाल का उत्साह हमें देखने को मिला। और उसकी एक एक बानगी ये थी कि जब हमने वहाँ पर रोड शो किया तो वो यूनिक रोड शो था, आज तक जलंधर में वैसा यूनिक रोड शो नहीं हुआ था। इसके साथ हमने बाइक रैली की तो उसमें भी बहुत ज़बरदस्त उत्साह था और यहाँ से सांसद जो हैं हमारे निरहुआ जी वो वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ के जो प्रवासी हैं उनका तो जोश देखते हुए ही बनता था। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए मुझे पूरी उम्मीद है कि जलंधर की सीट जो है वो भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाएगी।
एक आखिरी सवाल मैम, खिलाड़ी लगातार धरने पर बैठे हैं, आज अठारहवां दिन है, लगातार विपक्षी पार्टियां उनको सपोर्ट कर रही हैं, आप किस तरीके से देखते हैं मैम खिलाड़ियों को धरने?
देखिए, ऐसा है कि जो हमारी बेटियां हैं उन्होंने हमारा नाम रोशन किया Haryana का, खासकर अगर मैं बात करूं तो दुनिया भर उन्होंने हमारा परचम लहराया है। और जो उनकी कहीं कोई उनको जो दिक्कत थी उन्होंने उसके बारे में जो एफआईआर दर्ज की है वो दिल्ली पुलिस ने अब एफआईआर दर्ज कर ली है और इसके साथ साथ उनको सिक्योरिटी भी प्रदान की गई है। तो मुझे लगता है कि कुछ विपक्षी दल, कुछ जो है वो पार्टी जो है उस पर राजनीति करने की कोशिश कर रही है, हमारे बच्चों को कुछ बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर हमें थोड़ा समय, अगर हमें पुलिस को जो एफआईआर दर्ज हुई है उसमें उनको इन्वेस्टिगेशन करने का जो है वो देना चाहिए, ताकि पुलिस जो है वो न्यायोचित तरीके से दूध का दूध और पानी का पानी कर दे।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम Khabrain Abhi Tak से बातचीत करने के लिए। तो ये थी BJP की सांसद सुनीता दुग्गल, जिन्होंने Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत की। मेरे सहयोगी जस्सी के साथ राजा पटेल, दिल्ली, Khabrain Abhi Tak.